तो आप सभी स्टूडेंट्स को बताना चाहता हूँ आप सभी स्टूडेंट्स के लिए इस वक्ति के जो है सबसे बड़ी ब्रेकिंग नुज जो है सबसे बड़ी अपडेट जो है निकल के आ रहा है जिया अठारा हजार पदो पर होगी 36 गड़ में जो है नए भरती नए व इंपोर्टेंट है बहुत ही महत्यूपण्ट जो है भरती है चाहिव और सिक्षक के बात करें अगर हम बात करें अगर अगर ही जादा important होता है अगर आप एक बार अच्छे शे कोशिश करके एक बार अगर आप अच्छे महनत करके अगर पढ़ाई कर लेते हो preparations कर लेते हो तो definitely है कि काम्याभी जो है आपको मिल जाएगा आपको शफलता जो है मिलेगा आपको मैं बताना शाहता हूं कई बार आप महनत करोगे बहुत जादा तैयारी करोगे preparations करोगे सौप रितिशत महनत करोगे लेकिन result नहीं मिलेगा लेकिन इसे यह नहीं है कि हमें पीछे हट जाना है या give up कर देना है आपको बताना शाहता हूं कि मैं भी वीडियोस बनाता हूं आप ही लोगों के लिए वीडियोस बनाता हूं लेकिन कई बार जो है मेरे वीडियोस पर व्यू भी नहीं आता है लेकिन इसका मतलब यह थोड़ी नहीं कि मैं give up कर लूंगा बिल्कुल भी नहीं ठीक इसी तरह से आपको भी जिन्दगी में give up नहीं करना है लाइफ में बहुत जादा टर्निंग टर्निंग पॉइंट आते हैं लाइफ में बहुत जादा प्राब्लम्स यह सभी प्रशानी आती है लेकिन लाइफ वही है ना जो आपके लाइफ में कितने भी जादा प्राब्लम्स आया परशानी आपको प्राब्लम्स के बार बिल्गुल भी नहीं सोचना आपको यह सोचना है कि किस तरह से मैं मेहनत करूं किस तरह से मैं hard work करूं जिसे कि मैं अपनी जिंदगी में जो आगे बढ़ता हूं या अपने सभी सपनों को या अपने सभी dreams को पूरे कर पाऊं इन सभी चीजों के बारे में आपको सोचना है देखो problems के बारे में सोचने से परशानी के बारे में सोचने से problems या परशानी जो है शौल नहीं होने वाला है आपको solutions के बारे में सोचना है अगर आप सिक्षक बनना चाहते हो तो इसके लिए आपको graduations complete करना होगा अगर आपका graduations complete हो चुका है तो आप जो है सिक्षक बनने के लिए बिल्कुल eligible हो और इसके साथ साथ आपका बी-एड होना चाहिए या फिर डी-एलेड होना चाहिए दोनों में से कोई एक आपने बी-एड किया हो या फिर आपने डी-एलेड किया हो और साथ में जो है टेट एक्जाम जो टीचर eligibility test है 36 गर्ड सिक्षक पातरता परिक्षा जो कि आप इसे हर एक स्टुडेंट्स के लिए बेश्ट हैं तो अगर आप अच्छे से त्यारी करते हो अगर आप अच्छे से महनत करते हो तो definitely है कि इसमें आपको कामया भी मिल पाएगा अपने आप पर भरोशा रखना और यह चीज़े बिल्कुल भी महसोचना है कि यार हम यह चीज़े कर पाएंगे अपर नहीं कर पाएंगे definitely आप उचीज़े कर पाओगे definitely आप success हो पाओगे बस कोशिश तो करो आप एक बार महनत तो करो result के बारे में क्यों सोच रहो परणाम के बारे में क्यों सोच रहो आपका result बहतर होगा आपको बहतर परणाम मिलेगा और आपको जिंदेगी में success प्रश्चिद्धी जो है definitely मिल पाएगा success के definitions क्या है ऐसा थोड़ी नहीं कि एक बार महनत किया तो अगली बार काम्याब हो गए वही success के definition थोड़ी नहीं failure के बाद जो success मिलते है success तो वही है तो बार बार life में आपको दिक्कते आ रही है problems आ रहे हैं परशानी आ रही है life में उतार चड़ाओ आ रहे हैं आपके life को पूरी के पूरी तरह से बदल चकता है अगर हम बात करें आपके एडियो के ही तो एडियो बनने के लिए आपका graduation कंप्लीट होना चाहिए graduation जो है मादमिक सुक्चा मंडल राइपूर बोर्ट सो होना चाहिए अगर आपका graduation कंप्लीट हो चुका है CHT को 5 वर्से को 20 को 3 वर्से को तो यही चीज़े हैं जो आपके life को पूरी तरह से enhance कर सकता है हमके life में बहुत जादा बदलाव लाशकता है देखो जिन्दगी में प्राब्लम्स परशानी हमेसा आती जाती रहेंगी आप यह सुचोगे कि जिन्दगी में बहुत जादा सिर्फ कामयाबी ही कामयाबी और सिर्फ कामयाबी मिलेगा तो यह चीज़े नहीं होने वाला दोनों चीज़े होता है life में बहुत बार ऐसा होगा जो आपको निरासा देगी और बहुत बार ऐसा होगा जो unexpected रहेगा जिसके आपने कलपना भी नहीं किया होगा जिसके आपने कभी उम्मीद भी नहीं किया होगा वो भी result आपको मिलेगा तो दोनों चीजे हैं तो दोनों के लिए ही आपको तयार रहना है महनत भी करना है काम भी करना है hard work भी करना है और उसके लिए उसी effort के साथ अपने काम पर लगे रहना है एक ही चीज़ पर target होना चाहिए एक ही चीज़ पर focus होना चाहिए आपको कभी भी result के बारे में सौच कर डिसपॉइंट नहीं होना है आपका competition कोई और नहीं है आप खूद हो self confidence को बस improvement करना है जितना जादा तुम self confidence को improvement करोगे उतने ही जादा तुम आगे बढ़ पाऊगे आपको किसी और के records को break करने की बिल्कुल जौरत नहीं है आपको खुद के records को break करने अगर आप महनत कर रहे हो अगर आप तैयारी कर रहे हो और अगर आपके exams में कम marks आ जाता तो आपको दूसरों से थोड़ी ना compare करने है अपने आपको खुद से compare करने कि यार कैसे कौन सी mistake मैं ने कर दिया कौन सी गलती कर दिया जिसके वज़े से मेरा कम marks आया तो अगली बार मैं किस तरह से महनत करूंगा किस तरह से तैयारी करूंगा जिससे आने वाले टाइम है उससे बेटर उससे बेटर performance कर सको इन चीजों के बारे में सोचो ऐसे नहीं कि बहुत ज्यादा problems है या बहुत ज्यादा परशानी है तो problems के बारे में परशानी के बारे में बहुत सोच रहे हैं इसके बारे में थोड़ी ना सोचना है सिर्फ किस तरह से success से भासिल करना है किस सरसे मैनत करना है किस सरसे हार्ड वक करना है इन चीजों के बारे में सोचो इन चीजों पर जो है फोकस करो जितना जाद आप चीजों के बारे में फोकस करोगे हार्ड वक करोगे अपने सपनों को पूरा करने के लिए अपने ड्रिम्स को पूरा करने के ल यार अब हमसे हो पाएगा फिर नहीं हो पाएगा फिर आप जो है गिब अप करने लगते हैं फिर कुछ और नया चीज ट्राइ करोगे देखो कब तक जो है नया चीज ट्राइ करते रहोगे कोई भी चीज हो कोई भी फिल्ड हो जब आप एक बार ट्राइ करते हो उसमें असा के प्रिपरेशन करना उन चीजों के त्यारी करना बजाय उसके की रिजल्ट है कैसा होगा रिजल्ट के बारे में मत सोचो सिर्फ काम के बारे में सोचो जितना ज्यादा तुम काम के बारे में सोचो गे जितना ज्यादा तुम आगे बढ़ पाऊगे उतने ज्यादा तुम्हे काम्याबी जो है मिल पाएगा इसलिए आपको अच्छे से मेहनत करने कोशिश करते रहने आपको यही मैं बताना चाहता हूँ लाइप में सबसे बड़ी शीक यही है कि जिन्दगी तुम्हारी उसी चीश के इम्तियान लेगी जो तुम्हारे अंदर मौजूद है अपने स्किल को बस डिवलप करना है अपने स्किल को बस इन्हाइंस करना है अगर तुम्ही स्किल को इन्हाइंस कर सकते हैं तो अच्छे से करो तुम्हें काम्याबी जो है जरूर मिलेगा और कोई भी नहीं रोख पाएगा बहुत सी स्टुडेंट होते हैं जो एक टाइम के बाद ज़र डिश्रपाइंट हो जाते हैं एक टाइम के बाद उन्हें लगने लगता है कि ये चीजे हमसे नहीं हो पाएगा तो बस यही बोलना चाहता हूँ कि गवर्मेंट जॉप्स की त्यारी करते रहिए भरती परिक्षा की प्रिपरेशन जो है करते रहिए आपका एक दिन समय एक दिन वक्त जरूर आएगा जब आपका भी वक्त बदलेगा जब आपका भी टाइम बदलेगा उस टाइम के लिए इंतिजार कीजे कोशिश किजे, जिन्देगी में आगे बढ़िये आपके सभी सपने जरूर पुरे होंगे